जम्मो श्रोता संगवारी मन ला हमर नमस्कार। किशोर स्वास्थ्य के संबंध में मार्गदर्शन प्राप्त करे बर, ज्यादा जानकारी प्राप्त करे बर आज स्टूडियो में आमंत्रित करे हन देश के प्रसिद्ध किशोर स्वास्थ्य विशेषज्ञ पद्मश्री डॉक्टर पुखराज बाफना जी ला। डॉक्टर साहब नमस्कार, ये कार्यक्रम में आप मन के स्वागत है।
नमस्कार, जय जोहार।
डॉक्टर साहब, ये समय में किशोर मन ला बॉडी बनाए के, शारीरिक सौष्ठव बनाए के, चुस्त दुरुस्त दिखे के लिए भी युवा किशोर मन हा लालायित रहिथे और एकर बर प्रयास घलो करथे। फिटनेस बर जिम घलो जाना शुरू कर देथे और प्रोटीन पाउडर या दवाई के सेवन घलो करना शुरू कर देथे। ये संबंध में आप ह बताहू।
बॉडी बनाए के तो लहर चल गए है। अभी जन लइका मन है तेन बिल्कुल बॉडी बनाए बर जिम जाही, कई झन दौड़थे, कई झन व्यायाम करथे। लेकिन एक बात ध्यान में रखना चाहिए माँ बाप ला कि 16 साल के पहली जिम भेजो मत लइका मन ला। भेजना है तो 16 साल के बाद, 17 साल के बाद जिम भेजो। और जिम भी जतेक तुम्हार क्षमता, जतेक ताकत है ओके करो, ओखर से ज्यादा करो तो शरीर टूट जाही। आप प्रोटीन के बात करे हो तो निश्चित तौर पर शरीर के मांसपेशी बनाए बर प्रोटीन के सबसे बड़ा रोल रहिथे। आहार में वैसे 60% कार्बोहाइड्रेट, 20% प्रोटीन, 20% फैट चर्बी ये होना चाहिए। लेकिन जिम जवैया लइका मन ला, ज्यादा मेहनत करिए मन ला ज्यादा प्रोटीन के जरूरत पड़थे। और जिन प्रोटीन पाउडर के बात करते बहुत महंगा मिलथे जी। हमारे घरे में प्रोटीन रहिथे ना बहुत, दूध पिए, अंडा खाएं, दाल खाएं, कई तरह के दाल, राजमा के दाल, झुरगा के दाल, मूंगफली, ये सब में अतेक प्रोटीन रहिथे।
जी।
सोयाबीन सबसे ज्यादा प्रोटीन तो सोयाबीन में रहिथे। तो ये चीज हमारे घर में मिलते, वो चीज तैयार करके खाओ। महंगा प्रोटीन 600, 700, 1000, 1200, 1500 रुपए का डब्बा मिलते, एक दिन पांच दिन में खत्म हो जाते। तो प्राकृतिक भोजन करके भी प्रोटीन ला बढ़ाया जा सकते है। जिम जाना अच्छी बात है, लेकिन 16 साल के बाद और जितनी आवश्यकता हो उतनी। स्टेरॉइड एक ठन दवाई है, वो दवाई हमारे शरीर के चयापचय ला बढ़ा के नुकसान करथे। वो टेम्पररी दवाई समझ ले आप। आप देखे हो कई जन खिलाड़ी मन पकड़ाथे ना स्टेरॉइड लेवैया मन, हाँ। तो स्टेरॉइड में थोड़ी देर के लिए तो ताकत आथे तुम्हारे पर, लेकिन बाद में शरीर ला नुकसान करथे। तो स्टेरॉइड बॉडी बनाए बर बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, बहुत नुकसानदायक।
डॉक्टर साहब, अभी आप बताए हो कि 16 साल 17 साल के बाद ही किशोर मन ला जिम जाना चाहिए या ज्यादा व्यायाम करना चाहिए, ऐसे करके। तो डॉक्टर साहब, ये अवस्था में खान पान भोजन कैसन होना चाहिए?
स्वास्थ्य बर चार तत्व होते मैं बताए हूँ, आहार, विहार, आचार और विचार। ये चार चीज मिलके हमार स्वास्थ्य बनथे। अब कोनो डॉक्टर के पास जाहो या कोनो पोषक आहार विशेषज्ञ के पास जाहो तो तुमला बताए कि दिन भर में कतेक कैलोरी लेना चाहिए, 2000 कैलोरी लो, 2500 कैलोरी लो। अब हमार गांव के लइकवन कतेक कैलोरी नापी जी, ओखर सबसे बढ़िया मंत्र बतावत हूँ मैं नोनी मन ला, लड़की मन ला, किशोर लड़की मन ला अपन माँ से ज्यादा खाना चाहिए और किशोर लड़का मन ला अपन पिता जतका खाना चाहिए, बस यही ओखर नाप है। और एक ठन बढ़िया कहावत है, नाश्ता जहांगीर की तरह, राजा के सही नाश्ता करना चाहिए, अच्छा पेट भर। और दोपहर के भोजन अमीर की तरह और रात का भोजन फकीर की तरह। नाश्ता ला कहते हैं ब्रेन फूड, ब्रेकफास्ट ला कहते हैं ब्रेन फूड। सवेरे का नाश्ता हमारा बढ़िया पोषक होना चाहिए, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। काबर कई जन का होता है, जल्दी जल्दी स्कूल जाना है, बिना खाए पिए चल देते और प्रार्थना में जाके बेहोश हो जाते हैं, शरीर के ग्लूकोज कम हो गए। तो सवेरे का नाश्ता सबसे सशक्त होना चाहिए, सबसे ज्यादा अच्छा होना चाहिए। ओकर बाद दोपहर के भोजन और शाम के भोजन। तो आजकल के लइका मन का करते हैं, ये चटर पटर बाहर के गुपचुप खाओ रे, ठेला खाओ रे। ओखर पर हमार कहना ये है कि इतवार ला कचरा दिवस मना लो, इतवार के दिन जतका कचरा खाना है बाहर के खा लो, बाकी दिन अपन घर में, अपन थाली में, अपन दाई के हाथ के खाना घर में खाना चाहिए। ये उनकर भोजन की व्यवस्था है। गांव में तो अतेक चीज थे, मैं तुमला बताऊं। देखो लड़की मने मुख्य समस्या खून के कमी रहिथे, रक्ताल्पता कहते हैं, खून के कमी, हीमोग्लोबिन कम हो जाथे। काबर उनला महीना घलो होथे और खाए पिए बर ओतेक चीज नहीं मिले, घर में सब चीज माड़े है, दाई ददा ले मालूम नहीं कि कौन चीज में कौन सा पोषण मिलथे। अब जैसे मानो खून की कमी हो गई तो हम का कहते हैं उनला, गुड़ खाओ थोड़ा सा, चार ठन पेन खजूर खाओ, पालक के भाजी खाओ। और आजकल तो मुनगा, हर घर में मुनगा, गांव में मुनगा के पत्ती सुधर लो, शाम सुखा लो, कूट के पाउडर बना लो, और गुड़, पिन खजूर और मुनगा के पत्ती मिला के लाडू बना लो, रोज एक लाडू खवाओ, एक महीने के अंदर खून बढ़ जाए। हम ये प्रयोग करे हैं पूरा हमारे नांदगांव जिला के छुईखदान ब्लॉक में तीन महीने तक के हम लइका मन ला खवाएं, उनका हीमोग्लोबिन छह से लेके बढ़ के बारह हो गए। खून बढ़ाए के तरीका यही है। और हमारे घर में सब चीज है, फूटे चना लइका मन के खिस्सा में भर दो फूटे चना, उनका टिफिन में डालो ना चना, अब टिफिन में लंदर फंदर डाल के भेजो तुमन, वो बढ़िया चीज घर के बनाए कोई चीज भेजो, वो जरूरी है। तो हमारे घर में दाल है, भात है, सब्जी है, गांव में तो सब तरह के सब्जी मिलत है जी, और शुद्ध मिलत है बिना किसी कीटनाशक के। तो सब चीज हमारे घर में बोरा भर भर के धरे है, फिर हम जानन नहीं का चीज देना चाहिए। तो प्रोटीन कामे कामे मिलते, दाल मन में मिलते, मैं बता दूं मैं, कार्बोहाइड्रेट मिलते चावल में, गेहूं में, विटामिन मिलते हरा सब्जी में, फल में, ये सब चीज। और पानी बराबर पीना चाहिए। दिन भर में किशोर लड़का नोनी ला कम से कम आठ गिलास पानी पीना चाहिए। अब नोनी मन के का होथे, स्कूल जाते हैं तो स्कूल के जन बाथरूम से अतेक गंदा रही थे तो बेचारी मन पानी तक नहीं पिए, कबर की पेशाब जाना पड़ी के, के पानी नहीं पिए के कारण से उनला संक्रमण हो जाते, पेशाब के आगे जाके तकलीफ होते, वो माँ माँ नहीं बन सके। तो पानी खूब पीना चाहिए, खाना पेट भर के खाना चाहिए। और ये नहीं सोच कि मैं मोटा हो जाऊँ कि दुबरा, नोनी मन के ही सब तकलीफ है, मैं मोटा जाऊँ ज्यादा खाऊं तो, ऐसे नहीं होना चाहिए। ये उम्र में तो खूब खाना चाहिए, पेट भर के खाना चाहिए, और जो घर में बने तेन खाना चाहिए। और रही बात टॉनिक के, कई जन दाई दे माना थे हमारे तीर में, इलेक्शन मोटा टॉनिक दे दे, दुनिया के कोनो टॉनिक न लंबाई बढ़ा सके न मोटाई बढ़ा सके। सिर्फ अनाज जन घर में बनते, जन दाई पका के देथे, वो अनाज से मोटाई बढ़ी, वो अनायासे स्वास्थ्य ठीक रही।
डॉक्टर साहब, अभी आप बतात रहे हो कि लड़की मन ला संक्रमण होए के डर रथे ऐसे करके, तो वो संबंध में थोड़ा बताहू कि वो संक्रमण से वो मन ह कैसे बाँच सकते हैं?
लड़की मन ला जिन संक्रमण होथे वो पेशाब के ज्यादा होथे, पानी कम पीथे। दूसर उनखर जिन पेशाब के नली है लड़की मन के, वो लड़का मन से छोटे रहिथे, और दूसर गुदा द्वार और योनि द्वार पास पास में रहिथे, ते पाक संक्रमण ज्यादा होथे। ओखर तरीका ये है कि जैसे हमला पेशाब में जलन होए या घेरी बेरी पेशाब जाए के मन करे तो समझ लो कि पेशाब के संक्रमण हो गए। ओखर पूरा दवाई कराना चाहिए। कई बार महीना, दो महीने, तीन महीने तक लगातार दवाई करना पड़थे, तब कहीं जाके वो जड़ से जाथे। और ओखर मुख्य चिकित्सा है पानी, जतका ज्यादा पानी पीहू उतका जल्दी ठीक होही। ओखर साथ साथ में दवाई घलो ले, तब वो ठीक होही।
शौचालय यूरिनल बाहर के उपयोग करत हन, वो जगह यदि साफ सुथरा नहीं है तब कैसे करना चाहिए डॉक्टर साहब?
ओखर व्यवस्था तो स्कूल वाले मन ला करे लगी या घर के मन ला करे लगी। पेशाब ला कभी रोकना नहीं चाहिए, दस्त ला कभी रोकना नहीं चाहिए, ओखर से तकलीफ ज्यादा बढ़ जाती। इसके लिए जरूरी है कि स्कूल के जन जिम्मेदार लोग हैं, जो प्राचार्य हैं, शिक्षक हैं या वहाँ के जो पदाधिकारी लोग हैं, उनको ये देखना चाहिए कि जो पेशाब घर है स्कूलों का, कॉलेजेस का, वो एकदम साफ, एकदम साफ सुथरा होना चाहिए, अन्यथा संक्रमण का बहुत ज्यादा डर रहेगा। और बच्चियां खास तौर पर अगर जाने में संकोच करेंगी तो उनको यूरिन का इन्फेक्शन, आगे जाके वंध्यापन भी हो सकता है।
डॉक्टर साहब, आजकल तो माता पिता, दादा दादी के साथ ही किशोर मन के घलो स्क्रीन टाइम ह बढ़ गए है मोबाइल, टीवी में, एकर ले का का नुकसान हुआ थे?
मोबाइल के बिना तो आजकल जिंदगी नहीं चले, और जब से कोरोना आए है ना, हाँ। ये तो मोबाइल हमार बिल्कुल घर वाला हो गए, घर वाली हो गए, दोस्त हो गए, सब कुछ हो गए। ओखर बिना हम जी नहीं सकन, ना माँ बाप जी सके, ना दादा दादी, ना लइका मन। लेकिन जहाँ मोबाइल एक तरफ हमला ज्ञान देथे दुनिया भर के, जहाँ हमार दूरी ले कमती कर दिस, एक ठन उंगली में दबाओ और आप दुनिया के कोनो कोना में बात कर लो, कहीं के भी ज्ञान प्राप्त कर लो, पढ़ाई लिखाई घर बैठे कर लो, भाषण दे दो, जिन दिखाना है तेन दिखा दो, अतेक चीज होते। टीवी में जिन कहानी सुनना है, जिन फिल्म देखना है, जिन बात सुनना है, सब दुनिया भर के चैनल चलत। कंप्यूटर में दिन भर बैठ के जिन जिन चाहो देख लो, लेकिन ओखर मर्यादा होना चाहिए। अति सर्वत्र वर्जित। ओखर बर घर के सब जन बैठे, दाई ददा लइका मन सब बैठ के टाइम टेबल सेट करें कि हमला कौन टाइम पर कतका मोबाइल देखना है। आपको बिरला जी किस्सा बताता हूँ मैं।
जी।
ओला एक जन पूछिस कि भाई तुमन तो बड़े बड़े आदमी हो, दिन भर मोबाइल चलत रही तुम्हार के।
जी।
तो बिरला जी कहिस, देखो हमारे घर के नियम है, आठ बजे हम सब जन घर पहुंच जाथन और हमार मोबाइल ला डोकरी दाई के पास जमा कर देथन, खाना खाथन, बतियाथन, फैमिली लाइफ टाइम बोलते हैं ओला, फैमिली टाइम, बातचीत करके फिर आवश्यक इमरजेंसी कुछ हो ही तब देखथन। तो ऐसने लइका मन के घलो टाइम टेबल बनाना चाहिए मोबाइल देखे के। नहीं तो अभी का होते, स्कूल से ही तुरंत मोबाइल धर ली, कहूँ चौकी तो तुरंत मोबाइल धर ली, रात के सुते के बेर मोबाइल धर के सूती। एखर पर टाइम टेबल बनाना जरूरी है। दूसरा, टीवी कभी भी सूते कमरे में नहीं रहना चाहिए। टीवी ऐसे कमरे में रहे जहां दाई दादा लेकर सब मिलकर टीवी देख सके। और का होते, लगातार आप कंप्यूटर में देखत रहो, मोबाइल में देखत रहो, टीवी देखत रहो, आंखी में अतेक खराबी आते। आप देख लो नब्बे प्रतिशत लइका मन ला चश्मा लगे। ओखर प्रमुख कारण यही है हम नजदीक से सब चीज देखथन। अधिकांश लोगन के गर्दन के तकलीफ हो गए, दिन भर झुके रही था। और कई किस्म के हड्डी की बीमारी, कई किस्म के मानसिक बीमारी घलो हो गए, यानी ये एक प्रकार के नशा हो गए, एला एडिक्शन कहते, वो नशा हो गए वाला ओखर बिना हम रह नहीं सकन। ओखर पर हर परिवार में बैठ के उखरे मन से बोल के हाँ, कि कतका टाइम टेबल रहना चाहिए, हम कतका देर तक मोबाइल देखबो, कब तक टीवी देखबो और टीवी में का देखबो और काकर संग देखबो। आजकल ये पोर्नोग्राफिक वाला नया चलन हो गए किशोर अवस्था मन के अश्लील फोटो देखे के, तो इसलिए उनकर कमरे में कोई कंप्यूटर नहीं, कोई मोबाइल नहीं, कोई टीवी नहीं होना चाहिए सुते के बेर। बाकी टाइम में एला मास्टरली इनएक्टिविटी कहते, मतलब हमार निगरानी रहे कि हमार लड़का का देखत है, टीवी में का देखत है, कंप्यूटर में का देखत है, मोबाइल में का देखत है, ये हमला समय समय पर निगरानी में माँ बाप के रखना के जरूरी है। आप खुद भी कम देखो ना, आप अगर रोल मॉडल बने हो, आदर्श बने हो, तुम जैसे कहो जैसन जखर दाई दादा तैसन तेखर लइका।
डॉक्टर साहब अभी आप कहत रहे हो कि मोबाइल के एडिक्शन नशा घलो किशोर मन ला युवा मन ला होवन लागे है और कई बार तो अश्लील फिल्म के लत घलो लग जथे। ये प्रवृत्ति ला कैसे रोके जाए? और आजकल तो सोशल मीडिया से ज्ञान प्राप्त करे के घलो युवा मन हा लगातार प्रयास करत है।
ये एक बड़े समस्या सिर्फ हमार तुम्हारे बीच में नहीं है, पूरे दुनिया में है। ये जन मीडिया है, जन मोबाइल है, ये जहाँ एक तरफ बहुत अच्छा है हमारे दिमाग के हिसाब से, बुद्धि के हिसाब से, जानकारी के हिसाब से, समाचार के हिसाब से, ज्ञान के हिसाब से, लेकिन एकर दूसरा गलत पक्ष ये है, एकर से हमार जिंदगी हलो बर्बाद होते। चैटिंग करते लइका मन, सेल्फी लेते लइका मन, कई कथन एक्सीडेंट होते सेल्फी लेत लेत, और बातचीत के थ्रू कई ठन प्रेम प्रसंग घलो बढ़ाते, उल्टा सीधा होते। तो एकर जन नुकसान होते ये नशा से, एकर से बचना बहुत जरूरी है और एकर बचे बर अनुशासन जरूरी है परिवार में। और अनुशासन कैसे, हम इन लइका ऊपर कैसे अनुशासन करन? आप बहुत ज्यादा कड़ाई करो तो घर ले भाग जाही, आत्महत्या कर ली, ढिल्ला छोड़ दो तो बिगड़ जाही। तो एकर बर बहुत बढ़िया तरीका जन मैं बताता हूँ लोगन ला अनुशासन में ये कि सितार के तार को इतना न कसो कि वो टूट जाए और इतना ढीला भी ना छोड़ो कि स्वर ना निकले। डिसिप्लिन, अनुशासन ऐसे होना चाहिए कि जहाँ जरूरत हो उन्हें बताओ कि बेटा ये गलत है, और जहाँ सही है तो ओखर प्रशंसा करो कि काम तुमने बहुत अच्छा किया। तो एखर से का होई, ओखर विश्वास तुम्हारे पर जमही। और ये उम्र के खास बात ये है कि लड़का चाहते कि जतेक निर्णय हमारे घर में होते वो मोरो भागीदारी रहा है। एक जन मास्टर रहा है, अपन घर बने बेचारा गरीब आदमी, तो ओखर टूरा कहिस कि दादा अच्छा फर्श बनना चाहिए, अच्छा महंगा वाले। तो मास्टर तो समझ गए एखर मन में ऐसी ऐसी बात है। वो किस बेटा तोर बिल्कुल ठीक कहना है, ते जब कमाबे ना तब हमें फर्श लगाबो, लेकिन तोर मन लगा के ना एक कोंटा में हम भगवान के मंदिर बना है ना, वो मेरे बढ़िया ऊंचा वाले फर्श ला लगा देता। तो ओखरो बात रहेगी और ओखरो बात रहेगी। ऐसे दोस्ती, ऐसे मित्रता, ऐसे समझाइश माँ बाप ला देल पड़ी, तब लइका मन के स्थिति सुधरी।
हाँ, डॉक्टर साहब किशोरावस्था में कोई टीका घलो लगाए जाथे का?
बहुत बढ़िया प्रश्न करे आप, ये समय की मांग है। चिकित्सा विज्ञान अतेक प्रगति कर ले है, अब दुनिया भर की बीमारी देखो, एक तो चीज बहुत अच्छा ये हो गए, हमारे प्रधानमंत्री हम धन्यवाद देवो, ये स्वच्छता अभियान के कारण जतेक बैक्टीरियल बीमारी रहीन ते अधिकांशतः खत्म हो गए। अब बचे सब वायरस वाले, तो सबसे ज्यादा टीका उखरे छे वायरस के। तो बचपन में सब टीका आजकल सरकारी में लग जाते, लेकिन ये उम्र में घलो टीका लगते। तो लोगन समझते कि ये उम्र में कहाँ टीका लगाना रहे, हम तो आजकल डॉक्टर मन के बात आप लोग बता दूं कि बुढ़ापा में भी घलो टीका लगते निमोनिया, बहुत से टीका जन बड़ी उम्र में घलो लगते। ये उम्र में खास तौर पर chicken pox, MMR, hepatitis A, tetanus toxoid, influenza, German measles, ये सब चीज के टीका लगना चाहिए। लड़की मन ला खास तौर पर गर्भाशय मुख के कैंसर एचपीवी ओखर वैक्सीन बहुत ज्यादा जरूरी, काबर कि महिलाओं में स्तन कैंसर के बाद सबसे ज्यादा अगर कैंसर कोई है तो सर्वाइकल कैंसर, गर्भाशय मुख के कैंसर, ओखर टीका निकल गए है। वो टीका थोड़ा महंगा जरूर है, मैं तो कहता हूँ उधार लेके टीका लगवाओ, बीमारी हो जाए तो तुमला लाखों रुपए लेना पड़ी उधार, तब कहीं ओकर इलाज होई वो, लेकिन अतका पैसा लेकर के टीका लग कम से कम जान तो बची, बीमारी नहीं हुई। तो ये उम्र में घरो टीका सब लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और अधिकांश टीका सरकारी अस्पताल में मिलते हैं, कुछ नहीं मिलते प्राइवेट में घलो उपलब्ध है। और सरकार अब कोशिश करत है कि सस्ता कीमत में भी ये सब टीका उपलब्ध हो जाए। लगाना जरूरी हर माँ बाप के कर्तव्य है। मैं तो अतका कहूँ कि एक चैप्टर होना चाहिए स्कूल में पढ़ाई कि लइका मन ला ये उम्र में उनकर व्यवहार कैसे होए, उनकर खान पान कैसे होए, उनकर टीका कौन सा लगाया है, एकर एक पाठ अलग से होना चाहिए। लड़कियों को कुछ टीके अलग से लगाने पड़ते हैं। महिलाओं में स्तन कैंसर के बाद अगर सबसे ज्यादा कैंसर होथे तो वो गर्भाशय मुख के होथे, सर्विक्स के थे वाला, तो वो एचपीवी नामक कीटाणु से होथे, ओखर बर टीका विकसित हो गए है। वो टीका पहले बहुत महंगा मिलत रही, बाहर से मंगाना पड़त रही, विदेश से। अब हमारे देश में बनना शुरू हो गए। देश में भी बनत रही तो महंगा रहा है, चार हजार रुपये एक टीका रहत रही और चौदह पंद्रह साल तक के दो बार लगाना पड़े, उन्नीस साल से पैंतालीस साल तक के महिला मन ला तीन घाव लगाना पड़े, आठ हजार बारह हजार। अब हमारे देश में घलो ये टीका बनना शुरू हो गए, अब वो दो हजार में मिलते। अब सरकार की कोशिश ये है, अभी जन नीति आयोग के फैसला हो है कि जितना ज्यादा से ज्यादा टीका हो सके वो सस्ता मिले और सबला मिले। तो ये सर्वाइकल कैंसर के टीका भी अब सस्ता मिलना चालू हो जाए। नौ से दस साल की उम्र में पहला खुराक और छह महीने बाद दूसरा खुराक, ये दो टीका लग जाए तो जिंदगी भर की फुर्सत। चौदह पंद्रह साल के बाद तीन टीका, अभी लगाई मान लो, फिर छह महीने बाद, फिर साल भर बाद, वो पैंतालीस पचास साल तक के वो कारगर थे और बयानबे चौरानबे प्रतिशत गर्भाशय मुख के टीका से बीमारी से बचाया जा सकता है।
डॉक्टर बाफना जी, आप हा हमर श्रोता मन ला बड़ सुघर जानकारी दे हव, तेकर बर आप ला बहुत बहुत धन्यवाद।